यक्षम उत्पत्ति क्षय क्षमता अथवा राजयक्षमा के विषय में कालिका पुराण की कथा के श्रवण करने से अपूर्व लाभ होता है। कथा इस प्रकार है। दक्ष प्रजापति के सताईस कन्याएं थी। उनका चंद्रमा के साथ विवाह हुआ। उनमें एक का नाम रोहिणी था। औरों की अपेक्षा चंद्रदेव उससे अधिक प्रसन्न रहते थे। यह देखकर अन्य पत्नियों के ने पिता से प्रार्थना की। तब दक्ष ने चंद्रदेव को समझाया कि आप सब के साथ समान स्नेह रखें, किंतु चंद्रमा ने ऐसा नहीं किया। तब दक्ष प्रजापति बड़े क्रोधित हुए। उनके क्रोध अनल से राज यक्षा था उत्पन्न होकर चंद्रमा के शरीर में प्रविष्ट हो गया। फिर क्या था, चंद्रदेव प्रतिदिन क्षीण होने लगे और उनका विश्वव्यापी सुप्रकाश भी घट गया। चंद्रमा की इस क्षीण रूप अवस्था से संसार की हानि समझ कर ब्रह्मा जी ने उनके शरीर से यक्ष को निकाल दिया और आज्ञा दी कि जो लोग स्त्री के साथ अधिक सहवास करें उनके शरीर में तुम सुख से रहो। वह मृत्यु की पुत्री तृष्णा तुम्हारी आज्ञा में रहेगी। वह तुम्हारे ही समान गुण वाली है, अतः तुम तो जो चाहोगे वही कर सकोगे। इसके सिवा जो लोग श्वास, कास और कफ के रोगी होकर भी स्त्री के साथ सहवास रखें उनके शरीर में भी तुम प्रविष्ट रहो और उनको प्रतिक्षण क्षीण करते रहो। आ जाओ, तुम यथेच्छ विचरण करो, तुम्हारा यह काम स्थायी रहेगा। ऐसा ही हुआ और अब अधिक हो रहा है। सभी प्रकार के व्रतों की और अठारह पुराणों की जानकारी वीडियो देखने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब करें। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और लाइक करें तो जो और लोगों को भी इसका लाभ मिले।